आपकी स्क्रीन पर एक शख्स को आप लोग देख रहे होंगे और आप देखते हैं कि ये पत्रकार हैं और एक बिजनेसमैन है। इनका नाम है suresh chavhanke। और आपको बता दूं कि ये काफ़ी विवादों में बने रहते हैं। अपने आप को आपने देखा होगा कि ये कट्टर हिंदूवादी कहते रहते हैं और इस तरह की पत्रकारिता करते हैं कि आप देखते हैं कि खलबली मचा देते हैं और विवादों में, और ट्विटर पर आप देखते होंगे कि छा जाते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है, सामने इनकी पिक्चर है और इन्हें इनके जो पीछे है इन्हें आप लोग जानते होंगे, इनका भी हमेशा विवादों से नाता रहता है। इन्हें और देख लीजिए आप लोग, सुरेश को देख लीजिए, और प्रधानमंत्री से भी मिल रहे हैं, अमित शाह साहब से भी मिल रहे हैं। तो अपने आप आपको एक तरह से देखिए कट्टे कट्टर हिंदुत्ववादी बताते हैं और उसी हिसाब से मुझे लगता है कि ये पत्रकारिता भी करते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, क्योंकि हमारे देश के पत्रकार हैं और अपने आप को हिंदूवादी पत्रकार बोल रहे हैं, तो इनके बारे में बात करना बनता भी है। suresh chavhanke इनका नाम है। इनका जन्म होता है 18 फरवरी 1972 को शिरडी महाराष्ट्र में, भारत में इनका जन्म हुआ था। महाराष्ट्र को अगर आप लोग देखना चाहें तो आप देखेंगे ये महाराष्ट्र है, इसकी राजधानी मुंबई है। ठीक है, और इनके पिता की बात करें तो खंडे राव चव्हाणके इनके पिता का नाम, और माता की बात करें तो गयाबाई चव्हाणके इनकी माता का नाम। पत्नी की बात करें तो माया चव्हाणके इनकी पत्नी का नाम। इनके दो पुत्र हैं, प्रदोष चव्हाणके और सुदर्शन चव्हाणके। और आप सभी जानते हैं कि सुदर्शन न्यूज चैनल है इनका, समझ रहे हैं। इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो इन्होंने श्री साई साईनाथ माध्यमिक विद्यालय शिरडी से अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। उसके बाद कॉलेज इन्होंने S S G M college Kopargaon Ahmedabad Maharashtra से ये पढ़ाई करते हैं। New art science and commerce college Ahmednagar Maharashtra से पूरी करते हैं। और इनकी शैक्षिक योग्यता की बात करें तो एल एल बी की हुई है, कानून में उपाधि धारण की हुई है। लेकिन आपको लगेगा नहीं इनकी बातों से कि इन्होंने कानून को ये मानते हैं या नहीं मानते हैं, क्योंकि आप देखते हैं जो रहता है बोल देते हैं। ठीक है, और व्यवसाय की बात करें तो व्यवसायी हैं, एक बिजनेसमैन है और समाचार एंकर भी है। और समाचार एंकर कैसे हैं आप सभी लोग देखिएगा, कई वीडियो आपको मिल जाएंगे। 2005 में इन्होंने सुदर्शन टीवी के साथ अपना कैरियर शुरू किया था। कब? 2005 में। और सुदर्शन टीवी इनका चैनल, अपना न्यूज चैनल है।
देखिए, जैसा कि आपको बताया हुआ कि विवाद से इनका काफी नाता रहा है। अप्रैल 2017 में उत्तर प्रदेश पुलिस ने उनके और सुदर्शन टीवी के मुख्य प्रबंधक निदेशक के खिलाफ मामला दर्ज किया था, जब उनके चैनल ने एक कार्यक्रम प्रसारित किया और जिसमें कथित तौर पर धार्मिक भावनाओं को आहत किया और धार्मिक समूहों के बीच नफरत को बढ़ावा दिया था। और इनके टारगेट पर आपने देखा होगा हमेशा मुस्लिम रहते हैं, ठीक है। suresh chavhanke ने अपने टीवी चैनल सुदर्शन टीवी के एक प्रोग्राम में प्रोमो साझा किया और ये प्रोग्राम कार्यपालिका में कथित घुसपैठ को लेकर बनाया गया था। 45 सेकंड का प्रोमो प्रोग्राम की झलक दी गई थी और प्रोग्राम को नौकरशाही के मुस-, में मुसलमानों की घुसपैठ के षड्यंत्र के इर्द गिर्द बुना गया था। You-, UPSC जिहाद आपने देखा होगा, ट्विटर पे भी काफी ट्रेंड कर रहा था। नौकरशाही जिहाद के साथ उन्होंने लिखा था कि सावधान, लोकतंत्र के सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ कार्यपालिका के सबसे बड़े पदों पर मुस्लिम घुसपैठ का पर्दाफाश, यूपीएससी जिहाद, नौकरशाही जिहाद, ठीक है। उस समय भी आप देखिए इनकी काफी आलोचना की गई थी। कई लोग इन्हें पसंद भी करते हैं, कई लोग इन्हें नापसंद भी करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये तो जिंदगी चलती रहती है, आप लोग पसंद करते हैं तो कुछ इसमें इनमें आप लोगों को दिखता होगा और नापसंद करते होंगे उन्हें भी कुछ दिखता होगा। दोनों को अधिकार है। हमारे देश की खूबसूरती यही तो है कि पसंद भी करिए आप किसी को, नापसंद भी करिए। उन्होंने लिखा कि देश के को झकझोर देने वाली सीरीज का लगातार प्रसारण प्रतिदिन होगा रात 8 बजे से सुदर्शन न्यूज पर। और लोकतंत्र के सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ कार्यपालिका के सबसे बड़े पर्दों पर, पदों पर मुस्लिम घुसपैठ का पर्दाफाश। और एक और इनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ था। suresh chavhanke के खिलाफ दूसरा और सबसे चर्चित मामला एक महिला के साथ रेप का आरोप था। आरोप लगाने वाली महिला कोई और नहीं, उनके चैनल की ही पूर्व कर्मचारी थी। मामले में महिला ने आसाराम बाबू के बेटे नारायण साईं के खिलाफ भी शिकायत दर्ज कराई थी और मामला सामने आने पर suresh chavhanke ने आरोपों को पूरी तरह से खारिज कर दिया था। महिला ने कहा था कि चैनल संपादक suresh chavhanke और नारायण साईं ने उनके साथ रेप किया और मुंह खोलने पर जान से मारने की धमकी दी थी। और गर्भपात और धोखाधड़ी समेत 11 गंभीर धाराओं में suresh chavhanke के खिलाफ केस फाइल हुआ था। तब suresh chavhanke ने कहा था कि राष्ट्रवादी, राष्ट्रवादी सोच के कारण उनके कई लोग दुश्मन हो गए, उन्हें फंसाने का षड्यंत्र रचा जा रहा है। एक और विवाद रहा इनसे। सुरेश चव्हाण ने झारखंड की एक होटल में एक प्रोग्राम होस्ट किया और उन्होंने ट्विटर पर प्रोग्राम का वीडियो साझा किया और इसमें वो कहते नजर आ रहे थे कि दंगाइयों को नौकरियां नहीं देकर उनके साम-, सामान नहीं खरीद कर उनका बहिष्कार करने की शपथ लें। इस ट्वीट पर भी खूब विवाद बना था और बाद में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पुलिस को पूरे मामले की जांच करने का आदेश भी किया था।
अभी आपने देखा होगा कि हल्दीराम पर जो उर्दू में लिखा रहता है ना, उसको लेकर आपने देखा है कि काफ़ी विवाद चल रहा है। इस कारण ये अभी भी चर्चा में बने हुए हैं। ये हमेशा सुर्खियां बटोरते रहते हैं। ठीक है, तो यही सुरेश चव्हाणके की कहानी है। और मुझे लगता है कि ऐसे लोगों के बारे में आपको मालूम भी होना चाहिए, देश के पत्रकारों के बारे में भी मालूम होना चाहिए। और किसी के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, उसका नाम भी बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। ठीक है।